पूर्व में एक फिल्म आई थी द कश्मीर फाइल्स, उसके मुद्दे अब तक चल रहे हैं और अब एक फिल्म आई है द केरल स्टोरी, उसको लेकर राजनीति मुद्दा बन गया है। कहीं अगर आप बात करो बंगाल की या आप बात कर सकते हो दिल्ली की, तो हर जगह ये विवाद मशहूर हो रहा है और इस विवाद में एक्टर्स और एक्ट्रेस भी शामिल हुई है। कुछ विपक्ष में है तो कोई पक्ष में बोल रहे हैं। और क्या है पूरी कहानी, चलिए हम आपको बताते हैं विस्तार से। नमस्कार, मैं हूं खुशबू वर्मा, आप देख रहे हैं Nazar today. Film the Kerala story को पश्चिम बंगाल में बैन कर दिया गया है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा है कि अगर फिल्म की स्क्रीनिंग हुई तो राज्य की शांति व्यवस्था बाधित हो सकती है। उन्होंने मुख्य सचिव को दिए आदेश में कहा है कि अगर कोई आदेश का उल्लंघन करते दिखे तो उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। सरकार की तरफ से जारी आदेश में भी यही कहा गया है कि अगर किसी को थिएटर में फिल्म चल रही हो तो उसे तत्काल हटा दिया जाए। ममता ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि उन्हें आशंका है कि द कश्मीर फाइल्स और द केरल स्टोरी के बाद अब बंगाल फाइल्स बनने की भी तैयारी की जा रही है। बीजेपी की इसकी फंडिंग कर रहे हैं। ममता बोली, पहले कश्मीर के लोगों का अपमान किया, अब केरल के लोगों का भी अपमान कर रहे हैं। ममता बनर्जी ने सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, केरल के बाद अब बंगाल को निशाना बनाया जाएगा। मुझे पता चला है कि बंगाल की भी फाइलें तैयार की जा रही है। मैं केरल के मुख्यमंत्री से बात करूंगी और उन्हें बताऊंगी कि सीपीएम के कुछ लोग भी बीजेपी के साथ मिले हुए हैं। इस फिल्म में तथ्यों के साथ छेड़छाड़ की गई है। अगर ये फिल्म बंगाल में चलती रही तो राज्य का सांप्रदायिक माहौल बिगड़ सकता है। इस लोगों ने पहले कश्मीर के लोगों का अपमान किया था, अब केरल के लोगों का कर रहे हैं। प्रोड्यूसर बोले, बंगाल सरकार के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। द केरल स्टोरी के प्रोड्यूसर विपुल अमृतलाल शाह ने फिल्म को बैन करने पर नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने कहा है, अगर राज्य सरकारें हमारी बात नहीं मानेगी तो हम कानूनी कार्रवाई करेंगे। विपुल ने तमिलनाडु के उन थिएटर्स मालिकों पर भी गुस्सा जाहिर किया है। उन्होंने फिल्म की स्क्रीनिंग रोक दी है और उन्होंने कहा है, तमिलनाडु में एक व्यक्ति ने धमकी देकर इस फिल्म को रिलीज होने से रोक दिया है। मैं वहां की डीएमके और कांग्रेस की सरकार से निवेदन करूंगा कि वे जल्द से जल्द इस पर एक्शन ले और फिल्म को रिलीज करें। एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने फिल्म के बहाने पीएम मोदी पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है, हमारे प्रधानमंत्री एक्टर होने के साथ-साथ एक फिल्म प्रोड्यूसर भी बन रहे हैं और उसे प्रमोट कर रहे हैं। 130 करोड़ लोगों का प्रधानमंत्री एक झूठी फिल्म को बढ़ावा दे रहे हैं। फिल्म बनाने वाले में से मैं ये पूछना चाहता हूं कि ये फिक्शन है या फैक्ट है? तुम कब तक मुसलमानों को बदनाम करके और झूठ बोलकर अपना पेट पालोगे? दरअसल पीएम नरेंद्र मोदी ने हाल ही में कर्नाटक की एक रैली में द केरल स्टोरी का जिक्र किया था। उन्होंने कहा था, बीते कुछ सालों में आतंकवाद का एक भयानक रूप पैदा हो गया है। केरल जैसे राज्य में ये तेजी से फैल रहा है। कांग्रेस अब फिल्म पर बैन लगाकर आतंकी तत्वों को बढ़ावा देने का काम कर रही है। ये लोग बस चीजों पर बैन लगाना जानते हैं। फिल्म में आतंकवाद के इस नए चेहरे को पर्दाफाश किया है। मोदी ने फिल्म की तारीफ करते हुए कहा था, आतंकवाद का नया स्वरूप क्या है उसे फिल्म में सही तरीके से दिखाने की कोशिश की गई है। ये हथियार और बंदूकों के अलावा एक नए जरिए से समाज को खोखला करने का काम कर रहे हैं। इस फिल्म में आतंकवाद के इस नए चेहरे का पर्दाफाश किया है। सत्ता में रहते हुए कांग्रेस ने आतंकी संगठनों के सामने घुटने टेक दिए हैं। कांग्रेस ने इस देश को आतंकवाद से कभी नहीं बचाया। हम लोगों ने सालों तक इस पीड़ा को झेला हुआ है। Anupam Kher बोलते हैं, ये वही लोग हैं जिन्होंने द कश्मीर फाइल का विरोध किया था। Anupam Kher ने फिल्म के सपोर्ट में कहा, उन्होंने कहा, शाहीन बाग और सीएए के खिलाफ प्रदर्शन करने वाले ही इस फिल्म का विरोध कर रहे हैं। ये वही लोग हैं जिन्होंने द कश्मीर फाइल का विरोध किया था। मुझे समझ नहीं आता कि ऐसे लोगों का मकसद क्या है। ये लोग बिल्कुल बेईमान हो गए हैं। शबाना आजमी बोलती है, सेंसर बोर्ड ने फिल्म को पास किया है, अब विरोध करना गलत है। फिल्म के सपोर्ट में गीतकार जावेद अख्तर की पत्नी और एक्ट्रेस शबाना आजमी ने भी बयानबाजी की है। उन्होंने कहा है, जो लोग द केरल स्टोरी को बैन करने की बात करते हैं वे उतने ही गलत है जो आमिर खान की फिल्म लाल सिंह चड्ढा को बैन करने की बात कर रहे थे। एक बार central board of film सर्टिफिकेशन से फिल्म पास हो जाने के बाद किसी को भी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी बनने का हक नहीं है। द केरल स्टोरी को लेकर मध्य प्रदेश में भी सियासी बयानबाजी जारी है। चलिए हम ये भी समझने का प्रयास करते हैं। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और दिग्विजय सिंह के लिए इस फिल्म के टिकट बुक कराए हैं। ये टिकट भोपाल स्थित भारत टॉकीज के है। गृह मंत्री ने कहा है, मैंने दो टिकट दिग्विजय सिंह और कमलनाथ को भेजने के लिए खरीदे हैं। जाकिर नाइक को शांति दूत कहने वाले को यह फिल्म जरूर देखनी चाहिए। इस बयान पर कांग्रेस ने पलटवार किया। कांग्रेस मीडिया विभाग के उपाध्यक्ष अब्बास हफीज ने कहा है कि यह फिल्म तो हम अपने पैसों से देख लेंगे, लेकिन अब बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री देखा दीजिए। क्या है फिल्म की कहानी, क्यों मचा रहे हैं बवाल, चलिए ये भी समझने का प्रयास करते हैं। द केरल स्टोरी को फिल्म मेकर सुदीप्तो सेन के डायरेक्ट किया है। फिल्म अपनी कहानी को लेकर विवादों में है। इसकी रिलीज के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट तक मैटर गया है। हालांकि कोर्ट ने फिल्म की रिलीज को रोकने से मना कर दिया है। फिल्म की कहानी लड़कियों के कन्वर्जन पर बेस्ड है। सुदीप्तो ने एक चर्चा में मई बताया है कि एक पॉइंट के बाद मुझे महसूस हुआ कि यह सब एक पैटर्न के तहत हो रहा है। पहले लोगों को डराओ, हिंदू देवी देवताओं को डिस्क्रेडिट करो। केरल की एक ऑर्गेनाइजेशन है जहां 10 लड़कियां बुरे टॉर्चर झेल रही थी। मैंने उनका इंटरव्यू किया, वहां से मुझे निमिषा फातिमा का केस समझाया गया। महसूस हुआ कि धर्मांतरण और उनके बाद का सिलसिला सोची समझी साजिश के तहत किया जा रहा है। क्योंकि केरल में मुसलमानों की तादाद सरकार बनाने में अहम रोल प्ले करती है, इसलिए इस मसले पर नेताओं और सरकार ने भी कुछ नहीं कहा। फिल्म में 3 ही दिनों में अपनी पूरी लागत निकाल ली है। फिल्म द केरल स्टोरी ने कमाई के मामले में कमाल कर दिया है। फिल्म ने रविवार यानी रिलीज के तीसरे दिन 16 करोड़ रुपए की कमाई की है। इस तरह फिल्म का कुल कलेक्शन 35.25 करोड़ का हो गया है। फिल्म को लेकर काफी कंट्रोवर्सी देखने को मिल रही थी, बावजूद इसके फिल्म जबरदस्त कमाई कर रही है। फिल्म के तीसरे दिन की कमाई लगभग 42% का ग्रोथ देखने को मिला है। लगभग 30 से 40 करोड़ में बनी इस फिल्म ने अपनी पूरी लागत निकाल ली है। तो क्या आपने ये फिल्म देखी है? अगर आपने ये फिल्म देखी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये फिल्म आपको कैसी लगी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।